दोस्तों गर आप भी दीपक चहर और भूबनेशुर कुमार को एक बहतरीन गेंद बाज मानते हैं तो हमारी इस वीडियो को लाइक जरूर कीजेगा दोस्तों भारत और शिलंका के भीश में खेले गए पहले T20 मुकाबले में भारती टीम के बल्ले बाजों के साथ-साथ गेंद बाजों का भी जम कर बोल बाला रहा जुसके बाद भारती टीम ने शिलंका को पहले T20 मुकाबले में पूरी तरह से धूल चटा दी चलिए, बताते हैं आपको खिलाडियों के शांदार प्रदर्शन के साथ-साथ पूरे मैश की हाइलाइट्स के बारे में लेकिन उससे पहले आप सभी को क्या लगता है कि भुबनेशुर कुमार और दीपक चहर में कौन है बहतरीन तेज गेंदबास इस बात का जवाब हमें नीचे कॉमेंट सिक्षन में जरूर दीजेगा दोस्तो, भारतों शिलंका के बीच में सिरीज का पहला T20 मुकावला 25 जुलाई को कोलंबो के मैदान पर खेला गया और अपने डेब्यू मैच में खाता भी नहीं खोल सके बारती टीम के लिए ये जटका बेहदी दुखा था लेकिन इसके बाद बल्ले बाजी करने आए संजु सैमसन और शिकरदवन ने शुरुवात में थोड़ा समय जरूर लिया और शिकरदवन ने दूसरे ही ओवर मिशानदार ओफसाइट की तरफ चौका लगाते हुए ये बता दिया कि आज शिकरदवन का कहर शिलंकाई गेंद बाजों पर जम कर तूटने वाला है शिकरदवन ने अपनी तापर तोड़ बल्लेबाजी से सिर्फ शुरुवाती चे ओवर में ही टीम का स्कोर 51 रंट पहुचा दिया इसलिए संजू सैमसन LBW आउट हो गए और इसके बाद शिकरदवन और सुरिकुमार यादो का जलबा मैदान पर देखने को मिला दोनों ही बल्लेबाजों ने शुरुवाती दो विकेट की कमी को बिल्कुल भी हावी नहीं होने दिया और तेज गती से रंट बना रहे थे क्योंकि शिकरदवन ने क्रीश पर अपनी आखें जमा ली थी और अब उनके लिए बल्लेबाजी करना काफी आसान हो चुका था शिकरदवन ने एक ही उबर में लगातार चक्का और चौका जड़कर कप्तानी पारी खेलते हुए अपनी पावर दिखा दी लेकिन इस बीच सुरी कुमार यादो बीच बेहद ही घातक अंदाज में बल्लेबाजी कर रहे थे टीम का स्कोर 100 रण के पार पहुँच चुका था लेकिन इस बीच सेट बल्लेबाज शिकरदवन 36 गेदों में 46 रण बना कर आउट हो गया बारती टीम को तीसरा जटका 113 रण के स्कोर पर लगा और इसके बाद सुरी कुमार यादो ने अच्छी बल्लेबाजी करते हुए अपना अर्ध श्रतक भी चक्के के साथ पूरा किया लेकिन इस टीम के लिए बेहत दुखत बात ये रही कि सुरी कुमार यादो अगली ही अगली ही ओवर में इशान किशन ने अपना गियर बदला और उड़ाना की गेंद पर एक शांदार छक्का लगा दिया और एक छक्के के साथ तो भारती टीम के फैंस की उम्मीदें और भी ज़्यादा बढ़ रही थी क्योंकि लगातार दो जल्दी विकेट गिर जाने के ब कि 14 एकेंदों में 20 रन बना कर क्रीश पर नाबाद रहे जबकि कुणाल पांडिया ने भी नाबाद 3 रन बनाए और भारती टीम 3 ओवर में 114 रनों का संबान जरा की स्कोर बनाने में कामियाब रही बता दें कि लक्ष का पीछा करने उतरी श्रिलंका की टीम को पहला जटक कर रहे थे और लगभग जिस तरह से बल्ले बाजी हो रही थी ऐसा लग रहा था कि अब भारती टीम को जुरत है विकेट्स की ऐसे में काम आई यजवेन चेहल की फिरकी यजवेन चेहल ने श्रिलंका को दूसरा जटका दिया उन्होंने धननजर डिसिलवा को 9 रन के स्कोर क्लीन बोल्ड कर दिया लेकिन दोस्तों इसके साथ ही भारती टीम के लिए खुशी की बात ये रही की टीम के सबसे अनुभवी गेंदबास भूबनेसर कुपार ने श्रिलंका को तीसरा जटका दे कर मारो टीम की कमर ही तोड़ दी भूबनेसर कुपार ने अविश्का को 26 पर विकेट के पीछे कैच आउट करवा दिया ऐसे में फिर एक बार शुलंकाई बल्ले बाजों के बीच में एक साज़ेदारी हो गई और ये साज़ेदारी भारती टीम के लिए काफी जादा मुश्किलें खड़ी करती हुई नजर आ रही थी टीम के कप्तान शिकरदवन के माथे पर साफ परिशानी देखी जा सकती थी कि वो विकेट्स के लिए कितने परिशान है ऐसे में काम आया हार्दिक पांडिया का अनुवव आशेन बंडारा को हार्दिक पांडिया ने 9 रन पर क्लीन बोल्ट कर दिया भारती टीम कुछ हद तक इस मुकाबले में वापसी करते हुई नजर आ रही थी ऐसे में कप्तान शिकरदवन ने गिंदबाजी के लिए बुलाया था दीपक चहर को जिनोंने एक ही ओबर में शिलंका के दो विकेट निकाल कर तो भारती टीम की उम्मीदों को विकेट गिराए चमिका करोना रतने को भुवनेश्वर कुमार ने तीन रन पर आउट किया दासुन शनाका को वरुन चक्रवर्ती ने 16 रन पर आउट किया इसरु उडाना को भुवनेश्वर कुमार ने एक रन पर आउट किया गुबरिक्षवर ने इस मैच में चार विकेट जटके दीपक चेहर को दो विकेट मिले हारदिक पांडिया, कुडाल पांडिया, एजबेन चेहल और वरोन चक्रवर्ती को एक एक विकेट मिला भारती गिंदबाजों का आलन तो यह रहा कि 18.3 ओवर में ही शलंका की टीम को 126 रन के छोटे से स्कोर पर धराशाई कर दिया और 38 रन से इस मुकाबले में जीत दर्श कर ली भारती टीम ने इस सीरीज में एक शूने से बड़त भी बना ली है लेकिं दोस्तों तारीफ करनी होगी भारती टीम की गिंदबाजों की जिनोंने 165 फंट के इस लक्ष को बचाने में सामने वारी टीम को सिर्फ 126 के निजी स्कोर पर ही और आउट करके एक बड़ी जीत हासिल करें जिसका सारा श्रे दीपक चहर और भुवरेशर कुमार की शानदार के इंदबाजी को जाता है दोरों ही के लाडियों ने मिलकर 6 विकेट अपने नाम की और आप भारती टीम के इस एतिहासिक जीत को 10 में से कितने नमबर देंगे इस बात का जवाब हमें नीचे कॉमेंट सेक्शन में जरूर दीजेगा और ऐसी ही कबरों के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारी योट्यूब चैनल को धन्यवाद